हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, भारत सरकार की तरफ से यहां पर जो है एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है, meri pahchan. तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को इसके बारे में कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूं। साथ ही साथ आप जो है इस पोर्टल पर किस तरह से लॉगिन करेंगे, इस पोर्टल का आपको क्या क्या बेनिफिट्स होने वाला है, सारा कुछ डिटेल मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो वीडियो यार काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है आप सभी के लिए। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पे इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज किस कमाल की वीडियो। दोस्तों यहाँ पर जो है भारत सरकार की तरफ से meri pahchan portal जो लाइव किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, पहचान एक सेवाएं अनेक। अब दोस्तों इसका मेन उद्देश्य क्या है, हम क्या होता है बहुत सी बार क्या है कि हमको बहुत सारे अलग अलग वेबसाइट पर बहुत सारे अलग अलग आईडी एंड पासवर्ड का यूज़ करना होता है। जैसे कि दोस्तों आपने देखा होगा, अगर आपको ई डिस्ट्रिक्ट पोर्टल पर जाना है तो वहाँ पर आपको जो है अलग आईडी पासवर्ड बनाना होता है। आपको अगर स्कॉलरशिप पोर्टल पर जाना है तो वहाँ पर आपको अलग आईडी पासवर्ड बनाना होता है। आपको अगर राशन कार्ड पोर्टल पर जाना है तो वहां पर आपको अपना अलग आईडी पासवर्ड बनाना होता है। तो दोस्तों इन सभी अलग अलग आईडी पासवर्ड को मद्देनजर रखते हुए यहां पर गवर्नमेंट ने केवल एक ही आईडी पासवर्ड, आपको केवल एक ही आईडी पासवर्ड बनाना होगा। अब दोस्तों दिक्कत क्या होती थी, इन सब आईडी पासवर्ड को याद रखना भी बहुत ज़्यादा मशक्कत वाला काम होता है हमारे लिए। जैसे कि अब कौन सी आईडी का कौन सा पासवर्ड है, किस पोर्टल पर हमने किस नाम से आईडी बनाई है। तो दोस्तों इस दुविधा को एक तरफ करने के लिए यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक meri pahchan राष्ट्रीय एकल साइन अप, मतलब एक बार आप साइन अप करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप जो है आईडी पासवर्ड बनाएंगे, एक ही आईडी पासवर्ड आपको अनेकों पोर्टलों पे साइन इन करने की परमिशन प्रोवाइड करेगा। अब दोस्तों उपयोगकर्ता जाने तो आपको यहाँ पर उपयोगकर्ता के बारे में सत्यापित जानकारी मिलेगी, जिससे meri pahchan के माध्यम से लॉगिन किया गया है। उपयोगकर्ता अन्य सरकारी सेवाओं तक पहुंचने के लिए meri pahchan प्रोफाइल का जानकारी का उपयोग करने में सक्षम होंगे। अब आप जो है कोई भी पोर्टल पर जाएंगे तो वहां पर आपको meri pahchan का एक आपको ऑप्शन मिलेगा, जिससे कि आप meri pahchan वाले आईडी पासवर्ड से उसको लॉगिन कर पाएंगे उस पोर्टल को। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आपका ये पोर्टल है। अब आपको इसका आईडी पासवर्ड नहीं पता है तो आप meri pahchan वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा meri pahchan वाले पे, और आप जो है meri pahchan वाले आईडी पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे तो आपका जो पोर्टल ओपन हो जाएगा। इस तरह से ये पोर्टल काम करेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना आईडी किस तरह से बनाना है तो आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको यहाँ पर एक लॉगिन का बटन दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन वाले बटन पर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। जैसे कि आपने कभी डिजी लॉकर के साथ लॉगिन किया है तो आप डिजी लॉकर के साथ में यहाँ पे आगे बढ़ सकते हैं। आपने ई प्रमाण के साथ लॉगिन किया है तो आप ई प्रमाण के साथ आगे बढ़ सकते हैं। जन परिचय के साथ आपने लॉगिन किया है तो आप उसके साथ यहाँ पे आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपने इन तीनों में से आपका कोई भी अकाउंट है तो आप उसके साथ आगे बढ़ सकते हैं। अब दोस्तों आप अगर नए हैं, आपने अभी तक इन पे पंजीयन नहीं किया है तो आप यहाँ पंजीकरण वाले ऑप्शन पे जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप नए यूजर हैं तो आप न्यू साइन अप पे क्लिक करेंगे। जैसे आप न्यू साइन अप वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक छोटा सा फॉर्म ओपन हो जाएगा। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जनरेट ओटीपी क्लिक करने के बाद आपको ओटीपी इंटर करना है। फिर आपको आपका फर्स्ट नेम लिखना है। यहाँ पर आपको आपका लास्ट नेम लिखना है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर इंटर करनी है। यहाँ पर आपको जो है अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको जो है एक आप आईडी बना सकते हैं। आईडी आप जो है अपने नाम से किसी भी तरह से उसको बना सकते हैं। यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। दोस्तों पासवर्ड आपको यहाँ पर क्रिएट करना है। उसके बाद उसी पासवर्ड को यहाँ पर आपको कंफर्म करना है एंड आपको यहाँ पर I accept वाले बटन पे क्लिक करना है एंड वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है आपका आईडी पासवर्ड क्रिएट कर दिया गया है। आप कंटिन्यू वाले बटन पे प्रेस करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ई के वाई सी करना होगा, proof of with e K Y C, ठीक है ना। स्किप नाउ भी कर सकते हैं आपको, तो हम ई के वाई सी भी कर लेते हैं। आपको ई के वाई सी क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको आधार वाले बटन पे टिक मार्क करना होगा। यहाँ पर अपना आधार नंबर डालेंगे एंड वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपके आधार का जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद आपको सिंपली वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करते हो तो आपका यहाँ पर आधार सक्सेसफुली लिंक your जन परिचय, ठीक है ना, आपको क्लोज कर देना है। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाता है एंड यहाँ पर आपको जो है काफ़ी सारी सर्विसेज देखने के लिए मिलेगी। काफ़ी सारी नहीं, मतलब जो भी जितनी भी सर्विस यहाँ पर लाइव की गई है गवर्नमेंट्स के द्वारा, वो सारी की सारी सर्विस यहाँ पर इंक्लूड कर दी गई है। आप यहाँ से किसी भी पोर्टल पर ईजिली लॉगिन कर पाएंगे या किसी भी पोर्टल को ईजिली एक्सेस कर पाएंगे यहीं से। अब आपको अलग से आईडी पासवर्ड की कहीं पर भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है। आप किस स्टेट के रहने वाले हैं, अपने स्टेट को जैसे ही आप यहाँ पर चूज करेंगे, जैसे कि मैं मध्य प्रदेश से हूँ तो मैं जैसे ही यहाँ मध्य प्रदेश क्लिक करूंगा तो मध्य प्रदेश की यहाँ पर जो है जितनी भी सारी पोर्टल्स है गवर्नमेंट्स की, वो यहाँ पर सारी की सारी शो होने लगेगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है ना। अभी हमको यहाँ पर किसी भी तरह से ई डिस्ट्रिक्ट में भी जाना है या लॉगिन करना है तो आप किसी भी पोर्टल पर इजीली लॉगिन कर पाओगे। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है meri pahchan पे आईडी पासवर्ड बनाकर अपना एक्सेस कर सकते हैं। किसी भी पोर्टल को आप जो है लॉगिन कर पाएंगे इजीली। एक ही आईडी पासवर्ड से आप जो है अनेकों पोर्टल पे काम कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों ये थी meri pahchan portal को लेकर एक इंपॉर्टेंट वीडियो। I hope कि आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो से थोड़ी सी भी नॉलेज मिली हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह का कंटेंट आपको हमारे चैनल पर देखने के लिए मिलता रहता है। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेज वाली इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।